मैं आक्षाफ का स्वागत करता हूँ आज हमारा फर्स जो नॉन टेरिशनल मशिनिंग मेथड है इसका नाम है माडियर आब्रेसिव जैट मशिनिंग मेथड शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एजेम सबसे पहली बास एजेम में हम क्या करने वाले हैं एब्रेसिव और एर और को हाई प्रेशर और हाई वाला सुटी के साथ काइंटिक एनर्जी को हम इंपार्ट करने वाले हैं वर्क पीस पे ताकि यहां पर क्या हो मैटल का रिमोल हो जाए तो कम्प्लीट सेट अप आफ अब्रेसिव जैट मशिनिंग इस लाइक तैट सबसे पहले आपका यह एर है अगर उसमें कुछ मोश्यर है तो उसे ड्राइ कर देगा और ड्राइए और गैस कहीं ने कहीं आपका इस फिल्टर से होते हुए इस बैसिकली वाट यॉर मिक्सिंग चंबर यहां से अपन उपर इक होपर लगा है जिससे की एब्रेसिव फिटर यहां पे आपन जो हाड म प्रेशन करने वाला है और इस वर्कपीस पर पॉंट पर इंपार्ट करने वाला है वह ताकि यहां से क्या हो यहां से क्या हो माइडियर आपका मेटल रिमोवल हो सके ओके इस बैसिकली वाट यॉर नोजल और वाट पीस नौ तो सेटप अर्रजमेंट इस नौ कम्प्लीट थोरी देखते हैं इसका अगर हम बात करें एब्रेसिव जेट मशिनिंग का तो वाट वी स वाट पीस मेट्रील है क्या करेंगे इंपिंग करेंगे बेसिकली चक्राएंगे ऐट हाइव बेशीटी नेशित आफ अफ एबरेसिव पार्टीकल्स इजिद भाइग गैस और एयर जो आप आपर पर इंपारों करवाने वाले हो नाव सेकिंड पॉंट हाई वालोसिटी प् converting pressure energy of carrier gas or air into its kinetic energy and hence high-velocity jet nozzle directs nozzle का करेगा उस particular mixture को direct करेगा कहीने कहीन वो pressure energy को kinetic energy में convert करेगा nozzle directs the abrasive jet in a controlled manner into work material so that distance between distance between the nozzle and work piece and the impeachment angle is can be desirable so this particular motion को जो control करने वाला है वो कौन है आपका nozzle कहीन कहीन आपको nozzle और work piece के बीच में जो gap है उसको भी maintain रखना होगा कहीन कहीन आपके जो angle angle है basic nozzle और आपके वर्कपीस का वो भी maintain रखना होगा ताकि ज्यादा से ज्यादा आपका जो energy है kinetic energy है वो कहीन कहीन वर्कपीस पे इंपार्ट हो सके और वहाँ पे metal का remove हो सके high velocity abrasive particle जो आपने high velocity abrasive particle रखे हैं these remove the material these are basically what remove the material by micro cutting action as well as brittle fracture of work material इस पर्टेकुल मेथर से आप माई डियर brittle metal को भी कहीन कहीं आप machining कर पाएंगे because high जो basically energy है वो कहीन कहीं आपकी वर्कपीस पे इंपार्ट हो रही है हां और कहीन कहीं एक पॉइंट पर इंपार्ट हो रही है है कि नहीं तो हम कह सकते हैं इससे हम बिट्र मेल का भी हम अराम से micro cutting कर सकते हैं so this is basically theory of your process basically process of your abrasive jack machining process अगर हम बात करें कुछ इसमें parameters का कि क्या-क्या इसमें parameters हम देखते हैं तो देखिए अगर हम process parameter की बात करें तो यह आपका था nozzle is it clear और this is basically what your work piece जो nozzle और work piece में बीच जो gap है basically वो इसे बोलते हैं अपन stand of distance it is basically called stand of distance the gap between nozzle and work piece is called stand of distance and my dear यह आपका क्या है nozzle है high velocity abrasive jet जिसकी आपकी velocity होती है 150 to 300 meter per second और कहीं ने कहीं आपका extent of distance है यह आपका extent of distance बहुत matter करने वाला है metal remove rate में जिस हम भी पढ़ने वाले आगे कैसे आपका stand of distance जो है वो कहीं नहीं कहीं आपके इस work piece के metal remove में फायदा देने वाला है नुसरा देने वाला है कैसे आपका MRR remove कैसे आपका MRR vary होगा according to your stand of distance generally जो stand of distance बन रखते हैं वो होता है 25 से 75 mm के बीच ना अगर हम बात करें size of abrasive का जो हम abrasive यहाँ पर यूज करने वाले है उनका जो size है वो कहीं कहीं आपका 0.025 mm होता है mass flow rate is equal to 2 to 20 gram per minute okay velocity जैसे आपने बताया अभी 150 to 300 meter per second and pressure is 2 to 10 atmospheric pressure nozzle की बात करते हैं तो nozzle किन-किन material से बना होता है अगर आप nozzle की बात करें तो रहा basically made up of two types of basically two metal से बना होता है first one is tungsten carbide second one is sapphire nozzle sapphire मतब जो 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 अगर रतन वगर पहनते हैं अपने अंगूटी वगर में जो बिसिकली वो जो आपका metal है उसे ही कहते है है अपन सैफाइर वो सैफाइर से बने होता है तेरे hard metals basically now tungsten carbide and sapphire SIC abrasive this is basically what Al2O3 and WC clear मतलब क्या हो गया hardness of जो सैफाइर है वो ज्यादा होती है hardness और basically tungsten carbide से now life of nozzle हमेशा ज्यादा होनी चाहिए कई ने कई इसलिए आप hard metal का बनाते है life of nozzle varies between 12 से 300 गंटे nozzle tip distance जो है कई ने कई जो आपका stand of distance है इसे अपन nozzle tip distance भी बोलते है है माईडियर दोनों ही नाम है इसके एक नाम नहीं दो नाम है एक तो नाम है आपका stand of distance बोल दे या यह बोल दे nozzle tip distance दोनों का ही बात सेम है it is just a distance between what nozzle and your nozzle tip and your workpiece clear जो जो जनरली हम जो nozzle tip distance रखते है माईडियर इसे ही बोलते है अपन stand of distance यह होता है 0.25 से 0.75 mm नाव जनरली जो हम abrasive इसमें यूज करते हैं जो abrasive यूज करने वाले हैं जिसका जो size है वो 0.025 mm तक है वो कौन-कौन से hard metal कौन-कौन से माईडियर aluminum oxide, Al2O3, silicon carbide, crushed glass, glass कर टुकड़े करके and sodium bicarbonate, they are basically abrasives, these are used in what AGM process, abrasive jet machining process, so my dear, these are what called process parameters of abrasive jet machining, हमने देखा कि what is the extent of distance कितना होता है, size of abrasive क्या क्या है, यह exam में कभी-कभी generally questions exam में put up कर ले जाते हैं, excessive वगर में, छोटे-छोटे questions process parameter से आपके exam में आने की chances बढ़ जाते हैं, clear, mass flow rate, pressure और nozzle किस-किस metal का बन सकता है, sapphire and tungation carbon, please remind it, अच्छे जिनको याद कीजेगा, now, अब कुछ आगे बात करता है, process parameter से हमारे इस particular process से क्या फरक पढ़ने वाला है, इसका MRR पर क्या फरक पढ़ना वाला है, हम उसके बात करेंगे, MRR बोले तो metal removal rate of workpiece, now, now my dear, जहां से देखेगा, अगर मैं कहूँ, यह आपका nozzle है, यह कहा है my dear, आपका nozzle है, और this is basically what, workpiece distance, मतलब यह nozzle हो गया, यह आपका workpiece है, पहले मार लेजिए आपका nozzle जो है, और workpiece के बीच पर distance 0.75 mm है, now, अगर हम distance बढ़ाते जाएंगे, my dear, अगर हम distance बढ़ाते जाएंगे, तो देखेंगे, कि MRR पे क्या फरक पड़ता है, और कहीं नहीं कहीं जो आपका metal remove हो रहा है, तो उसे surface कैसे दिखाई दे रही है, हम उसके बात करने वाले हैं, clear, तो दाओ, देखते हैं, सबसे पहले my dear, तहां से देखेगा, सबसे पहले, अगर हम, हमारी जो extent of distance है, या मैं कहूं नोजल tip का workpiece के साथ distance अगर बहुत कम रखे हैं, तहां से देखेगा, अगर मैं 0.75 रखूं, बहुत कम अगर रखता हूं, तो कहीं नहीं कहीं मैं कह सकता हूं क्या, high energy, high energy of my dear, आपका जो particles का high energy, abrasives plus air का, जो high energy impact होगा, तो कहीं ने कहीं, आपका जो है, आपका MRR बढ़ेगा, कि नहीं, जैसे जैसे हम आपका distance बढ़ा रहे हैं, मां लीजे 0.75, 0.5, तो इसकी वज़े से क्या हो रहा है, कहीं ने कहीं, आपका MRR क्या हो रहा है, मैं बढ़ रहा है, लेकिन, आपकी जो high energy impact हो रही है, कहीं ने कहीं, उस particular work piece पे, लेकिन, माइडियर, जैसे जैसे हम distance को बढ़ाते रहेंगे, जैसे जैसे हम distance को बढ़ाते रहेंगे, वैसे वैसे ही माइडियर, इस nozzle tip और work piece के बीच में, air का distance बढ़ता रहेगा, is it clear, मतलब जैसे जैसे हम आपका MRR इंक्रीज हो रह plus air particles में थी, वो पूरी की पूरी ही energy, लगबख पूरी की पूरी energy कहां impact हो गई, work piece पे, क्योंकि ये बिलकुल past में थे, यहां पे air का distance काया था, हमाईडियर, बहुत कम था, तो जैसे जैसे कहीं ने कहीं, आप एक particular limit तक पहुंचेंगे, मालो 5 mm तक पहुंचेंगे, तब त particular limit के बाद, अगर आपने और distance बढ़ाया, तो कहीं ने कहीं, air का resistance बढ़ने के साथ, क्या होगा, आपकी जो kinetic energy है, उतना की उतना वो work piece पे इंपार्ट नहीं कर पाएगा, due to what, air resistance in between work piece and nozzle tip, so अगर air resistance बढ़ रहा है, तो कहीं ने कहीं, आपका, मैं कह सकता हूंगा, kinetic energy जो work piece हो क्या होगी, कम होगी, और कहीं कि आपका MRR भी कम होता जाएगा, मतलब जैसे जैसे हम distance बढ़ाएंगे, पहला तो MRR बढ़ेगा, फिर constant रहेगा, और फिर आपका क्या होगा MRR कम होना शुरू होगा, मतलब अगर मैं इस work piece के मूझ को देखूं, यहाँ पीस के mouth को देखत है, नोजल का flow है, निकलने वाले air particles का, वो फैलने वाला है, जिसकी वज़े से जो आपका, यह distance क्या हो रहा है, कहीं कहीं दीदर बढ़ता जा रहा है, लेकिन अगर आप कहेंगे MRR rate तो क्या होगा, पहले जादा होगा, फिर constant होगा, और कहीं कहीं कुछ देर बात, air distance आपका MRR कम होता रहेगा, this is the tendency, my dear, अगर हम graph कीचे, MRR और nozzle tip distance के बीच में, तो आप कहीं कहीं देख सकते हो, my dear, कि my dear, देखो देखो, nozzle distance पहले देखे बढ़ रहा है, तो आपका MR बढ़ रहा है, क्योंकि in this particular condition, आपका air resistance क्या है, कम है, air resistance अगर कम है, तो कहीं कहीं, जितन जितनी energy आपके पास है, जितनी energy, basically, air और जो air पार्टिक इनके पास है, वो पूरी की पूरी ही energy क्या हो रही है, उस workpiece पे इंपार हो रही है, मालिजे, कुछ बहुत कम यहाँ पर air resistance आता है, लेकिन धीरे-धीरे अगर आप nozzle tip distance बढ़ाएंगे, तो कहीं कहीं आपका, जो nozzle tip distance बढ़ाएंगे, वैसे वैसे ही आपका MRR क्या हो रहा है, मालिजेर, कम हो रहा है, तो इस बात को धाया रखना है, जैसा जैसे आप basically stand of distance बढ़ाते हैं, वैसे वैसे ही क्या होगा, आपका MRR क्या होने वाला है, कम होने वाला है, ये graph बहुत अच्छी जार रहेगा, काफी पूछने के chances बढ़ जाते हैं, कि stand of distance और MRR के बीच में क्या graph बनता है, अब अगर हम आगे और बात करें, तो इक बात पढ़ लेते हैं इसे, as the SOD, SOD मतलब stand of distance increase, जैसे आपका stand of distance increase हो रहा है, then initially the MRR is increased, initially आपका MRR increase होगा, क्योंकि due to the increase in velocity as the abrasive jet have more time to accelerate, but as the, okay, but, okay na, as the abrasive jet have more time to accelerate, but as the SOD is increased, further increase, then atmospheric distance जो होगा, basically, जो atmospheric distance है, वो क्या हो रहा है, वो आपका कही ने कही ज्यादा हो रहा है, जैसे आप इस distance बढ़ा रहे हो, आपका जो atmospheric gap, वो ज्यादा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आगे हम बात करते हैं, then atmospheric distance checks, cheeks the kinetic energy of the abrasive, जो atmospheric gap है, जो atmospheric distance है, वो कही ने कही आपके उस work, basically, जो आपका air और particles है, abrasive particles है, उनको, उसकी kinetic energy को cheek कर रहा है, जिसको कम कर रहा है, जिससे क्या होगा, and hence, even though kinetic energy increases, then atmosphere resistance decreases the energy upon impact, and for certain gap, the MRR remains constant, therefore, further increase in SOD results in lower in MRR, as the air resistance start dominating the kinetic energy of abrasives, this is basically the theory of what, what we can say, अगर हम MRR को देखें, इस तो कैसे behavior शो करता है, it is just an example of this, now, अगर हम बात करें, कुछ और अगर हम graph की बात करते हैं, अगर हम कुछ और graph की बात करते हैं, तो देखें, अगर हम MRR और abrasive flow rate की बीच में graph देखें, okay, if I talk about MRR and abrasive flow rate, तो हम यह देख पाएंगे, कि जैसे से आप कहीं ने कहीं abrasive flow rate बढ़ाते हो, वैसे वैसे ही आपका MRR बढ़ने लगता है, लेकिन एक particular limit के बाद माईटे, एक particular limit के बाद, अगर आप abrasive flow rate और बढ़ाओगे, तो कहीं कहीं abrasive, abrasive के बीच टक्रान शुरो जाएगे, है नहीं, मतलब वो abrasive, abrasive भी आपस में टक्रान शुरो जाएगे, कहीं ने कहीं वो जो energy है, खुद के टक्राने में लगा देंगे, वो energy work piece पे impact हो ही नहीं पाएगे, तो मतलब एक limit के बाद, आपका MRR क्या होने वाला है, कम होने वाला है, is it clear, now, अगर हम बात करें mixing ratio क्या, मतलब, MA का बात करें, the mass of abrasive, और कहीं ने कहीं, अगर इसके ratio की बात करें, mass of abrasive upon, जो mass of आफका air and mixture है basically, अगर उसके बात करें, जैसे से आफ mass of abrasive कहीं ने कहीं अगर आप बढ़ाते हैं, तो वैसे वैसे क्या होगा, आपका MRR है, वो increase होता रहता है, is it clear, now, is basically called the mixing ratio, ओके, और वहीं बात, एक particular limit के बात क्या होगा, आपका, कम होना शुरू हो और ये SOD के साथ देखा हमने, MRR, SOD, हमने देखा ही है, कि जैसे जैसे आप SOD बढ़ाएंगे, extent of distance बढ़ाएंगे, MRR पहले तो बढ़ेगा, फिर constant रहेगा, और फिर क्या होगा, माइडियर आपका decrease हो जाएगा, clear, और air pressure की बात करें, जितना ज्यादा air pressure लगाएंगे, उ which one is correct for AGM, now, now my dear, अगर हम कुछ एक दो formulas की बात करें, जो derivative formulas है, derivative से निकल जाते हैं, बस आपको थोड़ा सा इस बात के दियान रखना है, कि जो MRR of brittle materials है, हमने कहा था कि इस particular AGM process से आप brittle और ductile दोनों का ही आप machining कर पाएंगे, मेटल दिमो कर पाएंगे, तो अगर हम बात करें, MRR of brittle metal का, तो उसका जो formula आता है, वो आता है, MA, V की पावर 3 by 2, रोजी की पावर 1 by 4, and H की पावर 3 by 4, हमें derivative जाने जो तो नहीं है, हमें बस formula दान रखना है, formula से ही कहीं कहीं कोशन आपके put up होंगा exam में, तो now, रोजी is basically what रोजी is density of grids, जो भी आपने abrasive काम लिये हैं, उसका density, रोजी, V है आपका velocity of impact, कि भाई, आपका velocity क्या है, impact का, H है hardness of workpiece, and my dear, MA है, mass of the workpiece, clear, यह है आपका MRR of what, brittle metal, और अगर मैं बात करूँ, MRR of ductile metal का, उसका formula होता है, 1 by 2MA, V स्कूर बाइच, अब exam में कुछ भू सकता है कि भाई, MRR of abrasive jet machining of bitter material, is directly proportional to, V की power 3 by 2, V की power 1 by 2, 4 option देगा, you have to find, क्यों कौन सो option जो है, आपका correct है, तो अगर bitter material दिया है, तो MRR of bitter material, अगर हम बात करेंगे, कि abrasive jet machining का, is directly proportional to, V की power 3 by 2, वहीं अगर हम बात करें, MRR of ductile material का, तो उसका कितना होगा, V की power 2, यह सब आपको थोड़ा सा relation है, आपको ध्यान रखना है, और यह भी ध्यान रखना है, कि यहाँ पे rho क्या है, यहाँ पे H क्या है, यहाँ पे V क्या है, यहाँ यहाँ पे M क्य है, यह कहीं कहीं questions, आपके SSA के exam में पूछने के चांदेंस है, तो यह रही आपकी theory of AGM, abrasive jet machining, हमने यह देखा, इस इस पर एक लक्षर में, कि abrasive jet machining का setup क्या होता है, इसमें कौन-कौन से component होते है, और हम यहाँ पे basically process क्या करने वाल है, कहीं करें हमने देखा, कि जो आप आपका air, यहाँ में को gas और abrasive का mixture है, वो high velocity के साथ work piece पे impart होगा, जिससे कि आपका machining process होता है, it is useful for both ductile and metal, and हमने यह देखा, कि इसके process parameters क्या क्या है, कितना velocity हमें चाहिए, कितना extent of distance है, मतब आपका जो nozzle tip और work piece पे बीच में, कितना distance है, उस ही हमने बोला, nozzle tip distance, और उस ही ह abrasive jet machining, हमने यह भी देखा, और फिर हमने यह देखा, कि what are the basically graph between the MRR and different different process parameters, like your abrasive flow rate, mixing ratio, stand of distance, and your air pressure, these are very important for your examination, और last minute देखा, कुछ दो formula's थे, metal removal rate for brittle material, and metal removal rate for ductile metal, इनका बस आपको relation याद रखना है, ओ कहने के आपका पूछने के चाहने से, so this is basically all about for your abrasive jet machining, so we now forward to advantages and limitation of AGM process, what are the basically advantages, what are the limitation, and what are the applications of abrasive jet machining process, now my dear, if I talk about the advantages, now we can say, fragile and heat sensitive work piece can be machine, okay, fragile मतलब जो basically आपके कम जोर होते हैं, उसे बोलते हैं, material, okay, very low capital cost, आपको ज्यादा costing की निमार नहीं है, यहापे, no vibration and no feed work, और very hard material can be machine, यहापने देख चुके हैं, these are basically what is triggered, because, जैसे जैसे आप यहाँ डिस्टेंस बढ़ाता जाओगे, वैसे वैसे ही आपको जो abrasive और air mixture का flow है, वो फैलता रहेगा, प्लेटेंगे नहीं, इसकी वजह से आपके work piece में जो यह flow इदर हो रहा है, तो जहाँ आप basically work piece में metal remove चाहते हो, वहाँ तो होगा ही, पास Now my dear, हम देखते हैं कि what are the application, okay, low MR, taper cut, और हम देखते हैं, अगर हम बात करें कि application क्या है यहाँ पे, what are the application of abrasive jet machining, intricate hole, very good, fragile, bitter materials can be machined from AGM process, is very important application, bitter materials can also be machined by what, AGM process, cleaning, polishing and deburring, micro machining भी हम इससे, और हम से कर सकता है, with varying your air pressure, you can vary with your application, clear, now, this is all about for your abrasive jet machining process, you can take a screenshot, just I, send a screenshot, please click the screenshot of abrasive jet machining, this is the working, how the AGM process works, this is the process parameters, this is the diagram, and this is process parameters, one by one, please take S, this is the relation between, the standoff distance, and your MRR, metal removal rate, please take SS, so that you can write it on your own notes, this is theory about that, the same, now, some also graphs are there, and these are the advantages, limitations, and application of AGM process, so my dear, in our next lecture, we are, consider the next NTMM process, this is ultrasonic machining process, ISAM PR से बोलते है, USM process, we will discuss in next lecture, thank you so much guys, If you really liked the video, hit the like button, share the video, comment on our video, and subscribe to our YouTube channel, and press the bell icon for the latest updates, thank you.